साथियों, आज हम हिंदी guru Academy में जो है भारतेंदु युगीन साहित्य में जो है बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर आए हैं। इसमें लगभग 200 प्रश्न हैं और कुछ प्रश्न जो है उमेश चंद्र तिवारी से भी जो इसमें वीडियो में अपलोड किया जाएगा। जैसे पहला क्वेश्चन है कि आधुनिक काल की समय सीमा मानी गई है, तो इसमें पहले में क्या सही होगा? आधुनिक काल की जो समय सीमा मानी गई है, चारों विकल्प के हिसाब से क्या सही है? यहाँ 1850 से आज तक होगा। फिर आइए प्रेम सागर के रचनाकार पूछा है, दूसरे में प्रेम सागर के रचनाकार लल्लू लाल जी हैं। फिर आते हैं भाषा योग वासिष्ठ के रचनाकार कौन हैं? तो भाषा योग वासिष्ठ के रचनाकार तीसरे में आप लोग बताइए, चार ऑप्शन में क्या सही है? राम प्रसाद निरंजनी होगा। फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर, कह रहा सत्यार्थ प्रकाश, सत्यार्थ प्रकाश किस भाषा में दयानंद सरस्वती जी ने लिखा है? तो सत्यार्थ प्रकाश की भाषा पूछा गया है। चौथे ऑप्शन में क्या सही होगा? यहाँ पर हिंदी होगा मित्रों, तीसरा ऑप्शन सही है। पांचवें पर आइए, हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा माना जाता है? हिंदी का प्रथम उपन्यास परीक्षा गुरु माना जाता है। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार पूछे तब भी परीक्षा गुरु ही लगाइएगा पांचवें में। उसके बाद आइए, भागवती नामक उपन्यास के रचयिता कौन है? भागवती नामक उपन्यास के रचयिता आपका क्या सही होगा? श्रद्धाराम फिल्लौरी होगा। प्रजा हितैषी नामक पत्र कहाँ से निकलता था? प्रजा हितैषी मित्रों, हमने जो है पत्रकारिता का बहुत ही बेहतरीन तरीके से वीडियो लगभग एक सत्तावन मिनट का है या सैंतालीस मिनट के करीब होगा, वहाँ पर वीडियो हमने पत्रकारिता का अपलोड किया है। उससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं आएंगे, क्योंकि किताबों उसके द्वारा बनाए गए प्रश्न हैं। हिंदी व्याकरण का टॉपिक हमने पूरा अपलोड कर दिया है, जा कर के देखिए। डॉक्टर वासुदेव नंदन, डॉक्टर कामता कामता प्रसाद गुरु और यदि जो है डॉक्टर हरदेव हरि से प्रश्न आपको पढ़ने की आवश्यकता है तो आप लोग वीडियो देखिए हिंदी व्याकरण का, उसमें आपको ज़रूर क्वेश्चन फंसेंगे। अभी जो उत्तर प्रदेश पुलिस की भर्ती हुई है, चारों पेपर मिलाइए, देखिए क्वेश्चन अगर उससे बाहर आया हुआ है तो आप लोग कमेंट करिए। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन वहाँ से दिया गया है हिंदी में। उसके बाद आइए क्वेश्चन नंबर सात, प्रजा हितैषी नामक पत्र कहाँ से निकलता था? तो क्या लगाएंगे सातवें नंबर में? प्रजा हितैषी नामक पत्र जो था आगरा से निकलता था। इस किसके संपादक कौन थे? राजा लक्ष्मण सिंह थे, यहाँ पर लिख दिया गया है बगल में मित्रों। फिर आइए, ज्ञान प्रदायिनी पत्रिका का प्रकाशन करने वाले थे, तो ज्ञान प्रदायिनी जो पत्रिका थी ये कहाँ से निकलती थी? लाहौर से, मासिक पत्रिका थी। लेकिन पूछ रहा है इस पत्रिका के प्रकाशन कौन करते थे? तो आपका नवीन चंद्र थे मित्रों। ज्ञान प्रदायिनी पत्रिका जो थी इसका प्रकाशन करने वाले लेखक नवीन चंद्र थे। फिर नौ पर आइए, सितारे हिंद किस लेखक का उपनाम था? तो क्वेश्चन नंबर नौ पर, तो सितारे हिंद जो था आपका किसका था? राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद नाम था, उन्हीं का जो है नाम था राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। पहला सही है नौ क्वेश्चन में। दसवें पर आइए, दसवां क्या कह रहा है कि नासकेतोपाख्यान किसकी रचना है? नासकेतोपाख्यान चारों में आप लोग उत्तर दीजिए, क्या सही होगा? नासकेतोपाख्यान सदल मिश्र की रचना है, यहाँ पर दिया गया है मित्रों, सदल मिश्र की रचना है। इसके बाद हम लोग फिर आते हैं कि उदयभान, उदयभान चरित्र के रचनाकार कौन है? इंशाअल्लाह खां सही होगा। फिर आइए, भारतेंदु का साहित्य व्यापक स्तर पर गदर से प्रभावित है, रामविलास शर्मा ने कहा है। फिर आते हैं, भारतेंदु ने हिंदी साहित्य को एक नए मार्ग पर खड़ा किया, वह साहित्य के नए युग के प्रवर्तक थे। किसकी पंक्ति है? तो पंडित रामचंद्र शुक्ल का है। चौदह नंबर पर आइए, भारतेंदु का पूर्ववर्ती काव्य साहित्य संतों की कुटिया से निकलकर राजाओं के रईसों, राजाओं और रईसों के दरबार में पहुंच गया था। उन्होंने एक तरफ तो काव्य को फिर से भक्त की पवित्र मंदाकिनी में स्नान कराया और दूसरी तरफ उसे दरबारीपन से निकाल कर लोक जीवन के आमने सामने खड़ा कर दिया। भारतेंदु के बारे में उक्त विचार किस आलोचक का है? हजारी प्रसाद द्विवेदी लगाइएगा। मित्रों, वीडियो हमने जो है ऑन नहीं किया था और क्वेश्चन लगाते चले गए हम लोग। आइए यहाँ तक देखते हैं। भारतेंदु साहित्य को जनवादी साहित्य किस आलोचक ने कहा है? रामविलास शर्मा ने कहा था। भारतेंदु की समय सीमा कहाँ तक मानी जाती है? 1850 से उन्नीस सौ ईस्वी मानी जाती है। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अट्ठारह सौ ईस्वी में हुई थी। फिर पूछ रहा आगरा में स्कूल बुक सोसाइटी की स्थापना कब हुई? अठारह सौ तैंतीस लगा दीजिए। हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन सा था? उदंत मार्तंड था। फिर पूछे कि उदंत मार्तंड समाचार पत्र के संपादक कौन थे? पंडित जुगल किशोर होगा। वेदांत सूत्र का हिंदी गद्य में किसने अनुवाद प्रकाशित कराया? राजा राम मोहन राय सही होगा। हिंदी का पहला समाचार पत्र कहाँ से निकला? कलकत्ता से निकला था। फिर आइए हिंदी, फिर पूछ रहा है कि हिंदी भाषा का प्रथम समाचार पत्र कब निकला? 1826 सही होगा मित्रों। वीडियो हमने ऑन नहीं किया था और मैं पढ़ते हुए टिक लगाते हुए चले गए। आइए फिर देखते हैं, यहाँ तक लगा दिया था हमने टिक सत्ताईस नंबर तक। फिर पूछ रहा है कि निम्न में से कौन से लेखक संस्कृत में हिंदी के समर्थक थे? राजा लक्ष्मण सिंह सही होगा। पच्चीस पर आते हैं, गोल्ड स्मिथ की रचना हर्मिट और डेजर्टेड विलेज का अनुवाद किया था श्रीधर पाठक ने किया था। यमलोक की यात्रा निबंध निम्न में से किसका है? राधाचरण गोस्वामी का होगा। उसके बाद सत्ताईस नंबर देखिए, यहाँ तक हमने टिक लगा दिया था। <clears throat> स्वर्ग की विचार सभा निबंध किसका है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। फिर आइए, तप्ता संवरण नाटक के नाटककार कौन हैं? अट्ठाईस नंबर पर, तो तप्ता संवरण क्या सही होगा? श्रीनिवास दास का है। किस, फिर उनतीस पर आइए, किस आलोचक ने निबंधकार प्रताप नारायण मिश्र व बालकृष्ण भट्ट को हिंदी का स्टील और एडिसन कहा है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल सही होगा इसमें। <clears throat> उसके बाद आइए, भारतेंदु हरिश्चंद्र का ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि प्रताप नारायण मिश्र और बालकृष्ण भट्ट को हिंदी का स्टील और एडिशन कहा है। आपका रामचंद्र शुक्ल सही होगा। भारतेंदु हरिश्चंद्र का पहला मौलिक नाटक कौन सा था? तीस नंबर में आप लोग उत्तर दीजिए। तो वैद्य की हिंसा हिंसा ना बहुत पहला मौलिक नाटक था। भारतेंदु के कुल नाटकों की संख्या कितनी है? सत्रह लगा दीजिए। इकतीस में सत्रह सही होगा। निस्सहाय हिंदू उपन्यास के लेखक कौन है? रचयिता हैं राधा कृष्ण दास सही होगा। बत्तीस में तैंतीस पर आइए, कश्मीर कुसुम किसकी रचना है? तो कश्मीर कुसुम जो है तैंतीस नंबर में क्या लगाएँगे? भारतेंदु हरिश्चंद्र लगा दीजिए। निम्न में से कौन सा रसा उपनाम से उर्दू में कब करते थे? तो रसा उपनाम से कौन करते थे? आपका क्या सही होगा? चौंतीस नंबर में भारतेंदु हरिश्चंद्र उपनाम जो है रसा उपनाम से उर्दू में कविता करते थे। फिर आइए, कह रहा है कि हिंदी नई चाल में ढली किसने कहा? पैंतीस नंबर में तो हिंदी नई चाल में ढली भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कहा था। जुआरी खुआरी पूछ रहा है, यहाँ पर देखिए जुआरी खुआरी नाटक के रचनाकार कौन हैं? छत्तीस नंबर में तो आपका तीसरा सही होगा, प्रताप नारायण मिश्र होगा। हिंदी प्रदीप पत्र के संपादक कौन थे? सैंतीस नंबर पर आइए, हिंदी प्रदीप पत्र के संपादक बालकृष्ण भट्ट थे। मित्रों, हमने जो है पत्र का डेट सहित कैसी पत्रिका है, कहाँ से निकलती थी, किसने संपादन किया, पूरा वीडियो अपलोड किया है, जरूर देखिए। आयु क्रम की दृष्टि से भारतेंदु मंडल के सबसे वरिष्ठ सदस्य कौन थे? चारों ऑप्शन में आप लोग बताइए कि सबसे वरिष्ठ कौन थे। अड़तीस नंबर पर ध्यान दीजिए, तो बालकृष्ण भट्ट सही होगा। पूरा वीडियो जरूर देखिएगा मित्रों, क्योंकि पूरन चंद टंडन का साल्व है। इसके बाद मैं जो है उमेश चंद्र तिवारी का जो साल्व है उसका भी आधुनिक का वीडियो इसी में अपलोड करूंगा, इसी वीडियो में, इसलिए पूरा वीडियो जरूर आप लोग देखिए। फिर है भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म किस वर्ष हुआ था? क्या लगाएंगे उनतालीस नंबर में? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म 1850 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। आधुनिक हिंदी साहित्य का आरंभ आरंभ वर्ष कौन सा माना जाता है? तो आधुनिक हिंदी साहित्य का आरंभ वर्ष क्या लगाएंगे? सन 1850 ईस्वी लगा दीजिए। फिर आइए, कह रहा भारतेंदु युग को पुनर्जागरण काल किसने कहा है? इकतालीस नंबर ध्यान दीजिए, तो डॉक्टर नगेंद्र ने जो है पुनर्जागरण काल कहा है। बुड घोषणा पत्र किस वर्ष प्रकाशित हुआ था? अठारह सौ चौवन लगा दीजिए। मनोविज्ञान में भी पूछता है, जीएस में भी पूछ लेता है मित्रों। संवाद कौमुदी पत्रिका के प्रकाशन में महत्वपूर्ण योगदान था। तिरालीस नंबर में राजा राम मोहन राय सही होगा।
हिंदी का प्रथम दैनिक पत्र कौन सा था? तो हिंदी का पहला दैनिक पत्र चौवालीस नंबर में समाचार सुधा वर्षण था, अठारह सौ चौवन में श्याम सुंदर दास का है। किस वायसराय ने सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में प्रेस की स्वतंत्रता समाप्त कर दी थी? किस वायसराय ने? पैंतालीस नंबर पर ध्यान दीजिए तो लॉर्ड वेलेजली थे जो प्रेस की स्वतंत्रता समाज समाप्त कर दी थी सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? छियालीस पर आइए तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय सही होगा। फिर आइए, आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती जी ने किस वर्ष की थी? सैंतालीस नंबर पर आइए तो ये सन अठारह सौ सड़सठ ईस्वी होगा। अखिल भारतीय संगीत परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अड़तालीस नंबर में तो सन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी सही होगा। स्वतंत्रता से पूर्व भारतीय संगीत के पुनरुत्थान में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका रहा? चारों ऑप्शन में बताइए। उनचास नंबर पे तो विष्णु नारायण भातखंडे का था। नवजागरण का सर्वाधिक प्रभाव किस साहित्य पर पड़ा? पचास पर तो नवजागरण का सर्वाधिक प्रभाव जो है बांग्ला साहित्य पर पड़ा था। रवि वर्मा का नाम किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ था? इक्यावन नंबर तो रवि वर्मा का नाम जो है चित्रकला क्षेत्र से जुड़ा हुआ था। ईश्वर मर गया घोषणा किस पाश्चात्य विद्वान का था? ईश्वर मर गया किस पाश्चात्य विद्वान का था? नित्से का था मित्रों, चौथा ऑप्शन सही होगा। फिर आइए, कवि वचन सुधा मासिक पत्रिका कब प्रकाशन हुआ था? लगाइए अठारह सौ अड़सठ सही होगा, तिरपन नंबर में। उसके बाद आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चौवन पर। समाचार सुधा वर्षण कहाँ से प्रकाशित होता था? ग्यारह चौवन नंबर क्वेश्चन पर तो कलकत्ता से प्रकाशित होता था समाचार सुधा वर्षण। हिंदी का प्रथम पत्र उदंत मार्तंड था। क्या था? दैनिक, साप्ताहिक, मासिक और पाक्षिक था। पचपन नंबर में आप लोग क्या लगाएंगे? तो क्या था? मासिक था मित्रों, सही होगा। हमारो उत्तम भारत देश किसकी पंक्ति है? बहुत ही चर्चित पंक्ति है, पूछा गया है, राधाचरण गोस्वामी की पंक्ति है। धन्य भूमि भारत सब रतनन की उपजावन किसकी पंक्ति है? सत्तावन नंबर पर तो क्या लगाएंगे? सत्तावन नंबर में हरिऔध की पंक्ति है। मित्रों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, शेयर कर दीजिए। जो है आप लोगों के बीच में जितने भी भाई बंधु तैयारी करने वाले हैं, अगल बगल सबको शेयर करिए। निःशुल्क मात्र एक संस्था है जो आपको सौ परसेंट देने का काम करेगा। विजयनी विश्वास नहीं मित्रों तो उत्तर प्रदेश पुलिस की चारों बैच का पेपर उठाइए और सामान हिंदी का जो हमने बहुविक जो बहुविकल्पीय और नोट्स जो मैंने वीडियो अपलोड किया है उसको जाकर देखिए और उसके बाद मिलाइए। पर्यायवाची हुआ समास, संधि, कारक, वर्णमाला, विसर्ग संधि, इसमें सब जो है छंद, रस, अलंकार, ये सब पूरा देखिए। उसके बाद कमेंट करिए क्या प्रश्न इससे नहीं आए हैं। हंड्रेड परसेंट दिया गया है, वो भी निःशुल्क संस्था है। उसकी अभी भी देखिए आप लोग, उत्तर प्रदेश पुलिस की भर्ती निरस्त हुई है। जो लोग उत्तर प्रदेश की तैयारी कर रहे हैं, यदि सैंतीस अड़तीस प्रश्न जो आते हैं आपको गद्यांश छोड़ करके, यदि बत्तीस पैंतीस बत्तीस तैंतीस प्रश्न जो आते हैं उसको सही करना है तो एक बार मेरा वीडियो ज़रूर देखिए मित्रों, हिंदी Guru Academy का, सामान्य हिंदी का, उसके ज़रूर प्रश्न वहाँ से आएंगे। हमने वीडियो जो है अपलोड किया है, ज़रूर देखिए जा कर के। विजयनी विजय वैजयंती किसकी रचना है? अट्ठावन नंबर पे, अट्ठावन नंबर पे क्या सही होगा? भारतेंदु सही होगा। भारत बारहमासा किसकी रचना है? उनसठ नंबर आप लोग चारों ऑप्शन देखिए और उत्तर दीजिए। भारत बारहमासा राधा कृष्ण दास का है। मन की लहर पूछ रहा है किसकी काव्य रचना है? साठ नंबर में मन की लहर जो है प्रताप नारायण मिश्र की रचना है। इकसठ पर आइए, हार्दिक हर्षा दर्श पूछ रहा है, हार्दिक हर्षा दर्श काव्य रचना है किसका है? इकसठ नंबर में तो दूसरा सही होगा, प्रेम घन का है। भारतेंदु ने अपनी किस कविता में विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार की प्रत्यक्ष रूप से प्रेरणा है? तो क्या सही होगा बासठ नंबर में? दूसरा लगा दीजिए, प्रबोधनी होगा। फिर आते हैं हम लोग, कह रहा है कौन करे जो नहीं कसकत सुन विपत बाल विधवन की किसकी पंक्ति है? तिरसठ नंबर में तो क्या सही होगा? तिरसठ नंबर प्रताप नारायण मिश्र सही होगा। ये सब चर्चित पंक्ति है मित्रों, यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। बिहार भर्ती लगी हुई है, वहाँ से जरूर प्रश्न उठेंगे। कह रहा है चौंसठ में देखिए, रोवों सब मिल आवों भारत भाई, हाँ हाँ भारत दुर्दशा न देखी जाई, किसकी है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का होगा चौंसठ में। पैंसठ पर आइए, अलौकिक लीला आख्यान कविता किसकी है? चारों ऑप्शन देखिए और उत्तर दीजिए मित्रों, क्योंकि समय बहुत कम है। आप लोग तुरंत मैं पढ़ूं प्रश्न, आप लोग उत्तर तुरंत दीजिए, उसके बाद मैं टिक करता हूँ। बद्रीनाथ चौधरी प्रेम घन का है। श्री ललित रामायण किसकी रचना है? अब आप लोग तुरंत चारों ऑप्शन पे जाइए और उत्तर देखिए तो हरिनाथ पाठक की रचना है। मयंक महिमा पूछ रहा है, नीचे देखिए, मयंक महिमा कविता के रचनाकार कौन है? सड़सठ नंबर, तो क्या लगाएंगे आप लोग? प्रेम घन की रचना है। उसके बाद आते हैं हम लोग, पूछा है कि जीर्ण जनपद, पूछा गया है कि जीर्ण जनपद प्रबंध काव्य के रचनाकार कौन है? अड़सठ नंबर में, तो क्या लगाएंगे आप लोग? उत्तर दीजिए, प्रेम घन का है। आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी है? चारों ऑप्शन आप लोग देखिए उनहत्तर नंबर में, तो आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा रामचंद्र शुक्ल ने दी है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। स्वामी विवेकानंद जी का इतिहास प्रसिद्ध शिकागो व्याख्यान कब हुआ था? बहुत चर्चित, अठारह सौ तिरानवे लगा दीजिए। राम प्रसाद निरंजनी को प्रथम प्रौढ़ गद्य लेखक किस आलोचक ने माना है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है मित्रों, इकहत्तर नंबर में राम प्रसाद राम प्रसाद निरंजनी को प्रौढ़ गद्य लेखक रामचंद्र शुक्ल ने माना है। फिर आइए यहाँ पूछ रहा है कि किस कॉलेज के माध्यम से प्रथम बार युवकों का सीधा संपर्क अंग्रेजी भाषा और यूरोपीय ज्ञान विज्ञान से हुआ था? बहत्तर नंबर में तो क्या होगा? हिंदू कॉलेज होगा यहाँ पर। फिर आइए मेघनाद वध किसकी रचना है? तिहत्तर नंबर में, तिहत्तर नंबर में माइकल मधुसूदन दत्त की रचना है। भारतेंदु ने किस संस्था की स्थापना की थी? चौहत्तर नंबर में तो भारतेंदु ने जो है तदीय समाज की स्थापना की थी। यह प्रतिज्ञा पत्र भारतीय स्वाधीनता के इतिहास में स्वर्णाक्षरों में लिखा जाने योग्य है। कवि वचन कवि वचन सुधा पत्र के संबंध में उक्त पंक्तियाँ किस आलोचक की हैं? पचहत्तर नंबर में आप लोग चारों में उत्तर दीजिए। पढ़िए, प्रश्न हमने पढ़ दिया, आप लोग तुरंत उत्तर दीजिए मित्रों। पचहत्तर में चौथा ऑप्शन सही होगा, रामविलास शर्मा होगा। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हिंदी का प्रथम नाटक निम्न में से कौन सा माना जाता है? आप लोग चारों चारों ऑप्शन आप लोग पढ़िए, उसके बाद मैं टिक करता हूँ। छिहत्तर नंबर में तो आपका क्या है? आनंद रघुनंदन होगा। नहुस नाटक के नाटककार कौन हैं? आप लोग चारों उसमें प्रश्न पढ़िए और उत्तर दीजिए। भले ही प्रश्न आ रहे हैं लेकिन इग्नोर मत कीजिए। गोपाल चंद्र गिरधर दास की रचना है। आनंद रघुनंदन के रचयिता कौन है? अठहत्तर नंबर में आनंद रघुनंदन के रचयिता विश्वनाथ सिंह जी हैं। फिर आइए उन्यासी क्या कह रहा है, निम्न में से कौन भारतेंदु मंडल में नहीं है? लाला श्रीनिवास दास, प्रताप नारायण मिश्र, राधा कृष्ण शर्मा, राधाचरण गोस्वामी। राधा कृष्ण शर्मा नहीं होंगे। भारतेंदु के समय साहित्य का केंद्र क्या था? अस्सी नंबर पे आप लोग चारों में ऑप्शन देखिए, काशी था इसका जो साहित्य का केंद्र था भारतेंदु के समय। ब्राह्मण पत्रिका के संपादक कौन थे? तो ब्राह्मण पत्रिका संपादक कौन थे? प्रताप नारायण मिश्र सही होगा। ये थे मित्रों। हैं बयासी नंबर क्वेश्चन पर हम लोग देखते हैं। देखिए क्या कह रहा है बयासी नंबर क्वेश्चन पर कि ब्राह्मण पत्रिका कहाँ से निकलती थी? बयासी नंबर में तो कानपुर से निकलती थी। कलि कौतुक रूपक नाटक के रचनाकार कौन है? कलि कौतुक रूपक नाटक के रचनाकार प्रताप नारायण मिश्र सही होगा। कलिराज की सभा नाटक किसका है? चौरासी नंबर पे आप लोग ध्यान दीजिए, कलिराज की सभा नाटक बालकृष्ण भट्ट का है। प्रयाग रामागमन नाटक के रचयिता कौन है? पचासी नंबर में तो आपका क्या सही होगा? प्रेमघन का है। प्रयाग रामागमन नाटक प्रेमघन की रचना है। छियासी पर आइए, भारतेंदु जी का प्रथम अनुदित नाटक कौन सा है? क्या सही होगा छियासी नंबर में?
विद्या सुंदर सही होगा। साथियों, हम जब क्वेश्चन पढ़ें, क्वेश्चन जैसे हमने पढ़ दिया कि भारतेंदु जी का प्रथम अनुदित नाटक है, आप लोग चारों ऑप्शन तुरंत सोचिए और उत्तर दीजिए। उसके बाद मैं लास्ट में टिक करता हूँ और उसके बाद कैलकुलेट करिए क्या मेरा सौ में सौ क्वेश्चन सही जा रहा है कि नहीं। सतासी पर आइए, हरिश्चंद्र मैगजीन का नाम बदलकर भारतेंदु जी ने बाद में क्या रख दिया था? अब आप लोग तुरंत उत्तर दीजिए चारों ऑप्शन देख करके, उसके बाद मैं टिक करता हूँ। हरिश्चंद्र चंद्रिका कर दिया था मित्रों। संगीत शाकुंतल करा, संगीत शाकुंतल नाटक के रचनाकार कौन है अठासी नंबर में? तो क्या सही होगा, आप लोग उत्तर दीजिए। अठासी नंबर क्वेश्चन में प्रताप नारायण मिश्र सही होगा। फिर आइए नवासी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सदादर्श पत्र के संपादक नवासी यहाँ पर है मित्रों, निम्न में से कौन भारतेंदु मंडल में नहीं थे? फिर पूछ लिया है तो भारतेंदु मंडल में आपका नवासी नंबर में आपका सुधाकर द्विवेदी नहीं थे, बाकी दामोदर शास्त्री सप्रे थे, काशीनाथ खत्री भी थे, अयोध्या सिंह उपाध्याय, अयोध्या प्रसाद खत्री भी थे मित्रों, उपाध्याय नहीं होगा, वो द्विवेदी युग के हैं। सदादर्श पत्र के संपादक थे तो सदादर्श पत्र के संपादक नब्बे नंबर में बताइए आपका क्या सही होगा। सदादर्श के संपादक श्रीनिवास दास थे। बहुत ही चर्चित पंक्ति है। इनकी रचना जो है परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास की एक उपन्यास है जिसे रामचंद्र शुक्ल ने प्रथम उपन्यास भी माना है। संपादन किया था सदादर्श पत्रिका का इसने श्रीनिवास दास ने। नूतन ब्रह्मचारी किसका उपन्यास है? इक्यानवे नंबर में तो नूतन ब्रह्मचारी बालकृष्ण भट्ट का है। सच्ची समालोचना किसकी रचना है? बानवे नंबर पर देखिए आप लोग, सच्ची समालोचना बालकृष्ण भट्ट की रचना है। मानव धर्म सार किसकी रचना है? तिरानवे नंबर पर आइए, मानव धर्मसार किसकी रचना है? तिरानवे नंबर क्वेश्चन पर तो तीसरा सही होगा शिवप्रसाद सितारे हिंद होगा। फिर आइए, प्रजा हितैषी के संपादक थे कौन थे? प्रजा हितैषी चौरानवे नंबर पर राजा लक्ष्मण सिंह थे। कालचक्र नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? कालचक्र बहुत चर्चित है, भारतेंदु हरिश्चंद्र थे। <clears throat> प्रेम जोगनी रूपक का कौन सा रूप है? क्या लगाएंगे प्रेम जोगनी? आप लोग नाटिका लगा दीजिएगा। उन्यासी नंबर पर हम लोग आते हैं, कह रहा है भारतेंदु के निम्न नाटकों में से कौन सा मौलिक नाटक है? क्या लगाएंगे चारों में? मौलिक नाटक पूछ रहा है, क्या लगाएंगे? सत्तानवे में चौथा ऑप्शन लगा दीजिए, प्रेम जोगनी होगा। पूर्ण पूर्ण प्रकाश चंद्र प्रभा किसका उपन्यास है? पूर्ण प्रकाश चंद्र प्रभा किसका उपन्यास है? अट्ठानवे नंबर में पहला सही होगा। इतिहास तिमिरनाशक के रचनाकार कौन है? निन्यानवे नंबर पर हम लोग आते हैं, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे पर इतिहास तिमिरनाशक के रचनाकार पूछ रहा है।
क्या लगाएँगे? पहला लगा दीजिए, शिव प्रसाद सितारे हिंद होगा। दमयंती स्वयंवर किसका नाटक है? सौ नंबर में दमयंती स्वयंवर बालकृष्ण भट्ट का है। प्रहलाद चरित्र प्रहलाद चरित्र किसका नाटक है? एक सौ एक पर आइए, किसका है? प्रेम घन का है कि लल्लू लाल का श्रीनिवास दास का है। फिर आइए, वृद्ध विलाप किसका नाटक है? एक सौ दो पर आइए, वृद्ध विलाप प्रेम घन का नाटक है। कुसुम कुमारी किसका उपन्यास है? 103 नंबर पे आप लोग उत्तर दीजिए, देवकी नंदन खत्री का है कुसुम कुमारी। सरयू पार की यात्रा किसका यात्रा वृत्तांत है? 104 पर आइए, सरयू पार की यात्रा, मेहदावल की यात्रा जो है, लखनऊ की यात्रा, सब किसका है जो है मित्रों? यात्रा साहित्य है। 103 पे भारतेंदु हरिश्चंद्र सही होगा। चार पर। पाँच पर आइए, भारतेंदु हरिश्चंद्र को किस बार भारतेंदु की उपाधि से सम्मानित किया गया था? क्या लगाएँगे 105 में? पहला सही होगा अठारह सौ अस्सी ईस्वी। दशरथ विलाप व फूलों का गुच्छा भारतेंदु जी की किस बोली की रचनाएँ हैं? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। 106 नंबर या 106 में खड़ी बोली होगा। फिर आइए, वीर सिंह का वृत्तांत किसकी रचना है? 107 में तो आपका क्या सही होगा? शिव प्रसाद सितारे हिंद होगा। कुछ आप बीती कुछ जग बीती किसकी कहानी है? 108 नंबर में तो आपका क्या सही होगा? भारतेंदु हरिश्चंद्र होगा। कलिराज की सभा के नाटककार कौन है? 109 नंबर में कलिराज की सभा बालकृष्ण भट्ट का नाटक है। फिर आइए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्ष्मी किसका उपन्यास है? 110 नंबर में मेहता लज्जाराम शर्मा का होगा। फिर आइए, भारतेंदु की अधिकांश कविताएँ किस भाषा में हैं? तो भारतेंदु की अधिकांश कविताएँ 111 नंबर में आप लोग उत्तर दीजिए, ब्रज भाषा में है मित्रों। फिर आइए 112 पर हम लोग आते हैं, क्वेश्चन नंबर 112 पर कह रहा है कि भारतेंदु जी का गद्य किस भाषा में लिखा गया है? आप लोग 112 में उत्तर दीजिए तो आपका क्या होगा? खड़ी बोली में लिखा गया है गद्य। जैसा काम वैसा परिणाम किसका नाटक है? 113 नंबर पर ध्यान दीजिए और उत्तर दीजिए, बालकृष्ण भट्ट सही होगा। पावस पचासा किसकी काव्य रचना है? 114 में अंबिका दत्त व्यास की रचना है। हिंदी साहित्य का प्रथम उपन्यास परीक्षा गुरु कब प्रकाशित हुआ था? चारों ऑप्शन में आप लोग उत्तर दीजिए, अठारह सौ बयासी सही होगा। 116 पर आइए, प्रसिद्ध चंद्रकांता उपन्यास के रचनाकार कौन है? 116 नंबर में देवकी नंदन खत्री लगा दीजिए। प्रणयनी परिणय किसका उपन्यास है? 117 में क्या लगाएँगे? किशोरीलाल गोस्वामी सही होगा। फिर आइए, श्यामा सरोजनी किसकी काव्यकृत्य है? 118 पर तो आपका क्या होगा? जगमोहन सिंह होगा। पीयूष प्रवाह के संपादक थे, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अंबिका दत्त व्यास सही होगा। अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी अनुवाद किसने किया था? आप लोग चारों ऑप्शन पढ़िए, हम मैं अगर चार ऑप्शन पढ़ूंगा तो कम से कम तीन घंटे लगेंगे मित्रों, तीन से चार सौ प्रश्न सॉल्व कराने में, क्योंकि ये लगभग जो है साढ़े तीन सौ प्रश्नों का संग्रह है भारतेंदु हरिश्चंद्र का। हम जो टॉपिक लेकर आए हैं बहुविकल्पीय दस हज़ार प्रश्नों का टारगेट है पंद्रह दिन के अंदर, जिससे आपका बिहार में बेहतरीन से बेहतरीन अच्छा से अच्छा करके आए, यही मेरा जो है शुभकामनाएँ हैं। फिर आइए 120 पर अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी अनुवाद किसने किया था? 120 में क्या सही होगा? आपका राजा लक्ष्मण सिंह सही होगा। निम्न में से हिंदी का पहला दुखांत नाटक कौन सा माना जाता है? तो पहला दुखांत नाटक रणधीर प्रेम मोहिनी का माना जाता है। रति कुसुमायुध नाटक के रचयिता कौन है 122 नंबर में? तो रति कुसुमायुध क्या लगाएँगे आप लोग? आपका खड़क बहादुर मल्ल सही होगा। फिर आइए बूढ़े मुँह मुहासे प्रहसन के रचनाकार कौन है? तो क्या लगाएँगे 123 नंबर में उत्तर दीजिए, राधाचरण गोस्वामी सही होगा। गोपाल राम गहमरी ने किस प्रकार के उपन्यास लिखे हैं? आप लोग चारों ऑप्शन में देखिए। 124 नंबर क्या सही होगा? जासूसी उपन्यास इन्होंने लिखा है। श्यामा स्वप्न किस प्रकार का उपन्यास है? तो श्यामा स्वप्न सामाजिक उपन्यास है। क्या सही होगा 125 में? आपका श्यामा स्वप्न सामाजिक उपन्यास सही होगा मित्रों। 126 पर आते हैं, क्या कह रहा है? तिलस्मी अयारी उपन्यास लिखने में सिद्धहस्त थे तो देवकी नंदन खत्री थे तिलस्मी अयारी उपन्यास लिखने में। यहाँ से प्रश्न ये पूछा गया है देव तिलस्मी अयारी वाला, इसको जरूर ध्यान दीजिए। फिर आते हैं, कह रहा है कि मेहता लज्जाराम शर्मा का संबंध किस प्रकार के उपन्यासों से है? तो मेहता ला मेहता लज्जाराम शर्मा का संबंध सामाजिक उपन्यास से है। परीक्षा गुरु से पूर्व कौन सा उपन्यास लिखा जा चुका था? बहुत इंपॉर्टेंट है, 128 नंबर आप लोग ध्यान दीजिए। तो क्या होगा? भाग्यवती मित्रों श्रद्धाराम फिलौरी का ये परीक्षा गुरु से पहले लिखा जा चुका था। रहस्य कथा उपन्यास के लेखक कौन है? एक सौ उनतीस पर आइए, तो रहस्य कथा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट का है। भारतेंदु युग में किस विधा का प्रारंभ नहीं हुआ था? 130 में तो आपका कहानी विधा का प्रारंभ नहीं हुआ। फिर आइए एक सौ इकतीस पर, भारतेंदु पत्रिका के संपादक कौन थे? एक सौ इकतीस नंबर में तो भारतेंदु पत्रिका के संपादक राधाचरण गोस्वामी थे। नाटक निबंध के रचयिता कौन है? एक सौ बत्तीस नंबर, नाटक निबंध के रचयिता कौन है? आपका क्या सही होगा? जयशंकर प्रसाद सही होगा। पूछे कि एक नाटक है, नाटक नाम से इन्होंने निबंध लिखा, किसकी रचना है? तो जयशंकर प्रसाद लगाइएगा। भारतेंदु युग और हिंदी भाषा की विकास परंपरा पुस्तक के रचयिता कौन है? एक सौ तैंतीस में तो रामविलास शर्मा लगाइएगा। निम्नलिखित में से किसको हिंदी की सैद्धांतिक आलोचना का जनक कहा जाता है? तो सैद्धांतिक आलोचना का जनक भारतेंदु को कहा जाता है। हिंदी की व्यवहारिक समीक्षा का जन्म किस पत्र से हुआ था? 135 नंबर में हिंदी प्रदीप सही होगा।
व्यवहारिक समीक्षा का जन्म माना जा रहा है हिंदी की व्यवहारिक समीक्षा का जन्म पत्रिका से पूछ रहा है, हिंदी प्रदीप सही होगा। हिंदी की व्यवहारिक आलोचना का सूत्रपात करने वाले थे, यदि व्यवहारिक आलोचना का सूत्रपात पूछे तो बालकृष्ण भट्ट लगाइएगा। समालोचना का सूत्रपात हिंदी में एक प्रकार से एक प्रकार से भट्ट जी और चौधरी साहब ने किया, किसने कहा है? तो क्या लगाएँगे आप लोग? एक सौ सैंतीस में आचार्य रामचंद्र शुक्ल लगा दीजिएगा। प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है सब। जानकी मंगल किसका नाटक है? तो जानकी जानकी मंगल शीतला प्रसाद त्रिपाठी का नाटक है। निम्न में से किस नाटक में भारतेंदु जी ने अभिनय किया था? एक सौ उनतालीस नंबर में तो अभिनय जानकी मंगल में ही किया था। तदीय समाज की स्थापना किसने की थी? तो तदीय समाज की स्थापना भारतेंदु हरिश्चंद्र ने की थी। फिर पूछे, यह प्रतिज्ञा पत्र भारतीय स्वाधीनता के इतिहास में स्वर्णाक्षरों में लिखा जाने जाने योग्य है। यह फिर कह रहा है, यह किस पत्र अथवा पत्रिका की प्रशंसा में रामविलास शर्मा जी ने लिखा था? आप लोग चारों ऑप्शन में बताइए एक सौ इकतालीस में। तो आपका क्या होगा? कवि वचन सुधा के संबंध में लिखा था, रामविलास शर्मा ने लिखा था। भारतेंदु ने किस नाटक में केवल नारी पात्र हैं? तो किस नाटक में केवल नारी पात्र हैं भारतेंदु के? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। श्री चंद्रावली जो नाटक है उसमें केवल भारतेंदु ने जो है नारी पात्र का ही उल्लेख किया है। नूतन ब्रह्मचारी किसका उपन्यास है? एक सौ तिरालीस नंबर में उत्तर दीजिए, बालकृष्ण भट्ट सही होगा। त्रिवेणी उपन्यास के रचनाकार कौन है? त्रिवेणी राम नरेश त्रिपाठी की रचना है। वीरेंद्र वीर उपन्यास के लेखक कौन है? एक सौ पैंतालीस में तो आपका देवकी नंदन खत्री सही होगा। वीरेंद्र वीर देवकी नंदन खत्री की रचना है। वामा मनरंजन के लेखक कौन है? तो वामा मनरंजन चारों ऑप्शन में बताइए, शिव प्रसाद सितारे हिंद होगा। सौ अजान एक सुजान उपन्यास के लेखक कौन हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप लोग उत्तर दीजिए, बालकृष्ण भट्ट होगा। सौ अजान एक सुजान उपन्यास बालकृष्ण भट्ट का है। वृद्ध विलाप किसका नाटक है? एक सौ अड़तालीस में तो वृद्ध विलाप प्रेमघन का नाटक है। वैद्य हिंसा हिंसा ना बहुत नाटक कौन सा रूप है? क्या प्रहसन है? बिल्कुल सही है, प्रहसन है मित्रों। नेट में पूछा जा चुका है कि जो है प्रहसन नाटक कौन से हैं भारतेंदु के, पूछा गया, इसको ध्यान दीजिएगा। फिर आइए क्वेश्चन नंबर 150 पर, कृष्ण चरित संबंधी नाटकों में भारतेंदु जी का निम्न में से कौन सा नाटक है? कृष्ण चरित पर पूछ रहा है भारतेंदु के नाटक, तो इनमें चारों में आपको बताना है कि कृष्ण से संबंधित श्री चंद्रावली था, तीसरा सही है। भारतेंदु मंडल के अंतिम लेखक या सदस्य थे, तो भारतेंदु मंडल के अंतिम लेखक सदस्य कौन थे? एक सौ इक्यावन नंबर में, तो क्या सही हो जाएगा आपका? दूसरा सही होगा, बाल मुकुंद गुप्त सही होगा। आधुनिक काल को नवीन काल नाम किसने दिया था? एक सौ बावन में, तो आपका क्या सही होगा? बाबू गुलाब राय सही होगा। फिर आइए, भारतेंदु को पुनर्जागरण काल तथा द्विवेदी को जागरण सुधार काल किसने कहा है? एक सौ तिरपन में, तो क्या लगाएँगे?
डॉक्टर नगेंद्र सही होगा। फिर पूछ रहा बंगवासी पत्र के संपादक थे एक सौ चौवन नंबर में, तो बाल मुकुंद गुप्त सही होगा। भाषा गढ़ने की टकसाल किस पत्र को कहा जाता है एक सौ पचपन नंबर में, तो आपका बंगवासी सही होगा। ये थे मित्रों एक सौ पचपन प्रश्न। इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं। आज लगभग 400 प्रश्नों का हम लोग अभ्यास करेंगे मित्रों। डॉक्टर पूरन चंद ये अभ्यास चल रहा है, इसके बाद उमेश तिवारी इसी में ऐड करेंगे। इस वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखिएगा, सोते समय, खाते समय, इससे आपका रिवीजन हो जाएगा। खड़ी बोली को साधु भाषा किसने कहा है एक सौ छप्पन नंबर में, तो क्या सही होगा एक सौ छप्पन में? भारतेंदु ने कहा था खड़ी बोली को साधु भाषा कहा था भारतेंदु ने। बंगदूत के संपादक थे एक सौ सत्तावन में राजा राम मोहन राय सही होगा। उत्तर प्रदेश से निकलने वाला पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो उत्तर प्रदेश से निकलने वाला पहला समाचार पत्र बनारस अखबार था। आनंद कादम्बनी पत्रिका का प्रकाशन क्षेत्र था, तो आनंद कादम्बनी बहुत इंपॉर्टेंट है, मिर्जापुर से था। किसका था आनंद कादम्बनी? बद्रीनाथ चौधरी प्रेमघन का था। राधाचरण गोस्वामी का भारतेंदु पत्र कहाँ से निकलता था? तो ये कहाँ से निकलता था? जो राधाचरण गोस्वामी का भारतेंदु पत्र जो था ये निकलता कहाँ से था? 160 नंबर में, तो वृंदावन से निकलता था, पहला सही है। कुछ प्रसिद्ध पंक्तियां हैं मित्रों, इसको पढ़िए कि पढ़ कमाए कीन्हो कहाँ हरे देश कलेश, जैसे कंता घर रहे तैसे रहे विदेश। इसमें आप लोग बताइए एक सौ इकसठ में क्या सही होगा? प्रताप नारायण मिश्र सही होगा। अचरज होत तुमहु सम गोरे बाजत कारे, तासो कारे कारे शब्दों पर हैं वारे। एक सौ बासठ नंबर में आप लोग उत्तर लगाइए, क्या सही होगा? प्रेमघन सही होगा। फिर तिरसठ पर आइए, रोवहु सब मिल आवहु भारत आई, हाँ हाँ भारत दुर्दशा न देखी जाई। एक सौ तिरसठ नंबर पर आते हैं, तीसरा सही होगा, भारतेंदु सही होगा। आठ मास बीते जजमान अब तो करो दक्षिणादान। एक सौ चौंसठ नंबर में आप लोग बताइए, बहुत चर्चित है, प्रताप नारायण मिश्र का है। फिर कह रहा है कि निज भाषा उन्नत है सब उन्नत को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत न हिये को सूल। एक सौ पैंसठ में क्या सही होगा? आप भारतेंदु हरिश्चंद्र लगा दीजिए। भले ही आ रहे हो मित्रों, लेकिन रिवीजन करिए, क्यों क्वेश्चन क्यों ही ना आ रहे हो, फिर भी रिवीजन करिए। भीतर भीतर सब रस चूसे, हंस हंस के तन मन धन मूसे, जाहिर बातन में अति तेज, क्यों सक सज्जन नहीं अंग्रेज। किसकी पंक्ति है? एक सौ छाछठ नंबर में आप लोग उत्तर दीजिए, भारतेंदु की पंक्ति है मित्रों। क्या है? भारतेंदु की पंक्ति है। फिर आते हैं, कह रहा है खड़ी बोली का आंदोलन किसकी रचना है? खड़ी बोली का आंदोलन किसकी रचना है बताइए, रचना है खड़ी बोली का आंदोलन। इन चारों ऑप्शन में आप लोग उत्तर दीजिए तो आपका हरिऔध सही होगा। क्या सही होगा मित्रों? यहाँ देखिए दिखाई दे रहा है हरिऔध सही होगा। फिर आइए एक सौ अड़सठ पर, कह रहा है कि पूरी अमी की कटोरिया सी चिरजीवी रहो विक्टोरिया रानी, समस्या पूर्त करने पर सुकवि की उपाधि दी गई थी। किसको?
एक सौ उनसठ में अंबिका दत्त व्यास को। हिंदी नवरत्न किसकी पुस्तक है? हिंदी नवरत्न एक सौ उनहत्तर में मिश्र बंधुओं की है। ललित, ललिता नाटक के रचयिता कौन है पूछा है। ललिता नाटक के रचयिता कौन है? एक सौ सत्तर में क्या लगाएँगे ललिता नाटक? इसमें जो है अंबिका दत्त व्यास सही होगा। बिहारी बिहार किसकी काव्य रचना है? एक सौ इकहत्तर में अंबिका दत्त व्यास का है। देवयानी काव्य रचना के रचनाकार कौन है देवयानी? तो आप लोग उत्तर दीजिए इसमें से एक सौ बहत्तर में क्या सही होगा? एक सौ बहत्तर नंबर पर जाइए और प्रश्न का उत्तर दीजिए। क्या लगाएँगे मित्रों? एक सौ बहत्तर नंबर में दूसरा सही होगा, जगमोहन का है। रसिक समाज कहाँ की साहित्यिक संस्था थी? तो रसिक समाज जो था वो कहाँ की साहित्यिक संस्था थी? वो क्या सही लगाएँगे? एक सौ तिहत्तर नंबर में तीसरा सही होगा मित्रों, कानपुर से निकलता था रसिक समाज। एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न निबंध के रचनाकार कौन है? एक सौ चौहत्तर नंबर में किस पर जाएँगे? तो भारतेंदु का है एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न। फिर कह रहा है हिंदी साहित्य की पीठिका के रचनाकार कौन है? तो हिंदी साहित्य की जो पीठिका है वो किसका है? डॉक्टर राजबली पांडे का है। फिर आते हैं हिंदी भाषा का विकास के संपादक कौन थे? तो यहाँ क्या होगा? धीरेन्द्र वर्मा सही होगा। क्या सही होगा? धीरेन्द्र वर्मा सही होगा मित्रों। लेकिन यही प्रश्न पूछे कि हिंदी भाषा का विकास आलोचना किसकी है, तो श्याम सुंदर दास सही हो जाएगा। फिर आते हैं आचार्य शुक्ल, हिंदी साहित्य का इतिहास कब प्रकाशित हुआ था? आचार्य शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास कब प्रकाशित हुआ था? एक सौ सतहत्तर में, उन्नीस एक सौ उनतीस सतहत्तर में पहला सही होगा। फिर अठहत्तर पर आते हैं, कह रहा गंगा लहरी के रचनाकार कौन है? पद्माकर सही होगा। गो संकट नाटक के रचनाकार कौन है? एक सौ उन्यासी में क्या लगाएँगे? गो संकट नाटक प्रताप नारायण मिश्र लगाएँगे। फिर आइए अंधेर नगरी पूछ रहा, अंधेर नगरी नाटक है भारतेंदु हरिश्चंद्र लगाइए। चंद छंद वर्णन की महिमा, इसको क्या लगाएँगे? गंग कवि लगा दीजिए। शिक्षादान व्यंग्यपूर्ण नाटक के रचनाकार कौन है? एक सौ बयासी नंबर में किस पर जाएँगे हम लोग? दूसरे पर जाएँगे, प्रेम घन का है। फिर आइए क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरासी पर, आलोचना का आरंभ किस कवि द्वारा माना जाता है? यहाँ पर बताइए। एक सौ तिरासी में क्या सही होगा? चारों ऑप्शन देखिए और आप लोग उत्तर दीजिए, भारतेंदु होगा। शिव शंभू का चिट्ठा व्यंग्यात्मक निबंध के रचनाकार कौन है? बहुत चर्चित हैं, बाल मुकुंद गुप्त सही होगा। फिर आइए रानी केतकी की कहानी, कहानी के रचनाकार कौन है? मुंशी इंशाअल्लाह खा सही होगा। क्या सही होगा? तो आप लोग क्या लगाएँगे? एक सौ पचासी में रानी केतकी की कहानी इंशाअल्लाह खां सही होगा। निस्सहाय हिंदू किस प्रकार का उपन्यास है? एक सौ छियासी नंबर में दूसरा लगाया गया सामाजिक है।
राधा कृष्ण दास का। विशस्य विषमौषधम नाटक के रचनाकार कौन हैं? एक सौ सतासी नंबर में पहला सही होगा भारतेंदु का है। ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई थी? एक सौ अट्ठासी नंबर में तीसरा सही होगा अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में। हिंदुस्तानी भाषा नाम से हिंदी का व्याकरण सर्वप्रथम किस विदेशी विद्वान ने लिखा था? तो क्या सही होगा इसमें? जॉन जोशुआ केटलर सही होगा। हिंदवी भाषा का कोश ग्रंथ के रचयिता कौन है? हिंदवी भाषा का कोश ग्रंथ के रचयिता एक सौ नब्बे में पूछ रहा है। तीसरा लगाइएगा पादरी आलम का है। मिश्रबंद विनोद कितने भागों में है? तो मिश्रबंद विनोद आपका कितने भागों में है? आप लोग उत्तर दीजिए। मिश्रबंद विनोद पूछ रहा है, क्या लगाएँगे इसमें? मिश्रबंद विनोद तो कितने भाग में है मित्रों? एक सौ इक्यानवे में। तीसरा लगाइए चार भाग में है। प्रथम भाग तीन भाग उन्नीस सौ तेरह में और चौथा भाग उन्नीस सौ चौंतीस में। रेल का विकट खेल नाटक किसका है? रेल का विकट खेल नाटक किसका है इसमें आप लोग उत्तर दीजिए। बालकृष्ण भट्ट का है। सिक्कों का उदय और अस्त किसकी रचना है? एक सौ तिरानवे में राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद का है। मेघदूत का खड़ी बोली, यहाँ पर देखिए मेघदूत का खड़ी बोली में अनुवाद किसने किया था? एक सौ चौरानवे पर तो किसने किया था? राजा लक्ष्मण सिंह ने किया था। चंद छंद वर्णन की महिमा की भाषा क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो खड़ी बोली है। भारतेंदु ने किस नाटक में स्वच्छंदतावादी तत्वों को अपनाया था? एक सौ छियानवे नंबर पर किस पर जाएँगे? नील देवी। अमर सिंह राठौर किसका ऐतिहासिक नाटक है? एक सौ सत्तानवे में तो राधाचरण गोस्वामी सही होगा मित्रों। फिर हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर किस पर आते हैं? देश दशा नाटक के रचनाकार कौन है? एक सौ अट्ठानवे में क्या सही होगा? गोपाल राम गहमरी सही होगा। देवताओं से हमारी बातचीत किसका निबंध है? तो देवताओं से हमारी बातचीत एक सौ निन्यानवे में पहला सही होगा बालकृष्ण भट्ट सही होगा। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। समझदार की मौत व्यंग्यात्मक निबंध किसका है? प्रताप नारायण मिश्र का है। एक सौ अट्ठानवे में मित्रों दो किताबों का इसमें पूरा सॉल्व दिया जा रहा है, जरूर सॉल्व करिए, प्रश्न इसी से फंसेंगे। सामान्य रूप से आधुनिक काल का प्रारंभ माना गया है, तो क्या लगाएँगे आप लोग? क्वेश्चन नंबर इसमें का सही होगा अठारह सौ सत्तावन सही होगा, पहला ऑप्शन सही है। हिंदी साहित्य के आधुनिक काल के प्रवर्तक माने जाते हैं। हिंदी साहित्य के आधुनिक काल के प्रवर्तक भारतेंदु हरिश्चंद्र लगा दीजिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आधुनिक काल का समय क्या निश्चित किया है? तीसरे क्वेश्चन में आप लोग आइए। दो किताबों का सॉल्व है मित्रों, केवल मैंने भारतेंदु का सॉल्व ये अपलोड करने का प्रयास किया है। लगभग आपको साढ़े तीन सौ चार सौ के करीब प्रश्न मिलेंगे। तो क्या सही होगा? तीसरे ऑप्शन में क्या लगाएँगे? का संवत उन्नीस सौ से उन्नीस सौ चौरासी विक्रमी सही होगा। शुक्ल के अनुसार आधुनिक काल का समय पूछ रहा है। उन्नीसवीं सदी की साहित्य सर्जना का मूल हेतु क्या है? जी आई सी पी जी टी में पूछा गया है। क्या है साहित्य सर्जना का? तो क्या सही होगा? पराधीनता का बोध सही होगा इसमें। फिर आइए कह रहा है कि यह युग यानी भारतेंदु बच्चों के समान हंसता खेलता आया था, जिसमें बच्चों की सी निश्चलता, अक्कड़पन, सरलता और तन्मयता थी। यह कथन किस आलोचक का है? पाँच नंबर पर तो क्या लगाएंगे? पाँच नंबर में आचार्य रामचंद्र शुक्ल लगा दीजिए। नवजागरण का सर्वाधिक प्रभाव किस साहित्य पर पड़ा था? तो नवजागरण का सर्वाधिक प्रभाव बंगला साहित्य पर पड़ा था। फिर आते हैं, कह रहा है कि भारतेंदु युग को पुनर्जागरण काल किस आलोचक ने कहा है? सातवें नंबर में तो डॉक्टर बच्चन सिंह होगा मित्रों, यहाँ पर डॉक्टर बच्चन सिंह सही होगा। फिर आइए क्वेश्चन नंबर आठ पर, कह रहा है कि भारतेंदु की समय सीमा की सीमा क्या है? चारों ऑप्शन में आप लोग बताइए। अठारह सत्तावन से उन्नीस सौ ईस्वी। आचार्य शुक्ल ने सन संवत 1925 से 1950 विक्रमी तक के काव्यखंड को क्या कहा है? तो क्या कहा है? नई धारा का प्रथम उत्थान कहा है। आधुनिक काल में साहित्य रचना की भाषा के रूप में किस भाषा को स्वीकृति मिली है? दसवें नंबर में खड़ी बोली को स्वीकृति मिली है। हिंदी साहित्य के आधुनिक काल में हमें आधुनिक शब्द का क्या अर्थ ग्रहण करना चाहिए? ग्यारह नंबर में मध्यकाल से भिन्न और नवीन इहलौकिक दृष्टिकोण होगा, का सही है। बारह में है, आधुनिक हिंदी साहित्य की सबसे प्रमुख विशेषता क्या थी? बारह नंबर में मनुष्य के बृहत्तर सुख दुख से पहली बार जुड़ना, यही था। उसके बाद आइए, भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म किस वर्ष हुआ था? तेरह नंबर में आपका 1850 सही होगा। कौन सी काव्य प्रवृत्ति भारतेंदु युगीन नहीं है? चौदह नंबर में तो आपका गा सही होगा, स्वच्छंदता नहीं है। राष्ट्रीयता भी है, सामाजिक चेतना और समस्यापूर्ण तीनों सही है, लेकिन स्वच्छंदता नहीं है मित्रों, शायद द्विवेदी की है। तदीय समाज के संस्थापक थे, नेट में पूछा गया है, तदीय समाज के संस्थापक भारतेंदु हरिश्चंद्र थे। फिर आइए, कश्मीर कुसुम किसकी रचना है? आप भारतेंदु हरिश्चंद्र लगा दीजिए, कश्मीर कुसुम भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। भारतेंदु का खड़ी बोली में रचित कविताओं का संग्रह किस नाम से प्रसिद्ध है? इसको जरूर देखिएगा, फूलों का गुच्छा सही होगा। मेघदूत काव्य का खड़ी बोली में अनुवाद किया था अट्ठारह नंबर में राजा लक्ष्मण सिंह ने मेघदूत काव्य का खड़ी बोली में अनुवाद किया था। फिर कह रहा जरासंध वध नाम महाकाव्य की रचना किसने की है? जरासंध वध महाकाव्य पूछ रहा उन्नीस नंबर में गोपाल चंद गिरधर दास ने की है। कृष्णायन महाकाव्य की रचना किस भाषा में हुई है? मित्रों हमने दो किताबों को अपलोड किया है, ये डॉक्टर पूरन चंद इससे पहले इसी वीडियो में है और ये उमेश तिवारी के बहुविकल्पीय प्रश्न हैं। इसके बाद मैं यूथ लगाऊंगा और कुछ नेट के सॉल्व कराऊंगा। नेट का मैं जो है जो टॉपिक स्पेशल दिए गए हैं उसके पात्र क्या कह रहे हैं और उसकी विशेषता, उसका मैं विस्तृत वीडियो अपलोड करूंगा। इसलिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाभ के सिवा हानि नहीं होगा हिंदी guru Academy की तरफ से।
फिर आइए, कृष्णायन महाकाव्य की रचना किस भाषा में हुई है? तो कृष्णायन महाकाव्य की रचना अवधी भाषा में हुई है। ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्नीस नंबर। कौन सा कवि भारतेंदु मंडल का नहीं है? तो भारतेंदु मंडल का प्रताप सिंह नहीं है, बाकी तीनों हैं। आधुनिक काल को नवीन काल किसने कहा है? आधुनिक काल को नवीन काल ब्रज किसने कहा? गुलाब राय ने कहा है मित्रों, बाईस नंबर में। फिर आइए बाईस नंबर के बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पर। क्या कह रहा है कि भारतेंदु की अधिकांश कविताएं किस भाषा में हैं? चौबीस नंबर में क्या लगाएंगे? अधिकांश कविताएं खड़ी बोली सही होगा। फिर भारतेंदु का कौन सा कौन कवि पुष्ट मार्ग में दीक्षित था? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न देखिए, पीजीटी 2003 में पूछा गया है। चौबीस नंबर में खा सही होगा। तेईस में मित्रों यहाँ पर गलत कर दिया गया है। भारतेंदु की अधिकांश कविताएं किस भाषा में? ब्रज भाषा सही होगा, यहाँ मिस्टेक हो गया था मित्रों। ये जो है भारतेंदु का कौन सा कवि पुष्ट मार्ग में दीक्षित था? भारतेंदु हरिश्चंद्र थे जो पुष्ट मार्ग में दीक्षित थे। बकरी बिलाप किसकी काव्य कृत है? बिल्कुल लगा दीजिए भारतेंदु हरिश्चंद्र की कृत है। छब्बीस में आइए, कह रहा नवजागरण का अग्रदूत हिंदी के किस लेखक को कहा जाता है? नवजागरण का अग्रदूत भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है। पीजीटी 2004 में पूछा गया है। भारतेंदु ने किस कविता में विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया था? तो विदेशी वस्तुओं का जो बहिष्कार किया था, प्रबोधिनी कविता थी इनका मित्रों, उसी में बहिष्कार किया था विदेशी वस्त्रों का। अजात शत्रु किस साहित्यकार को कहा गया है? अजात शत्रु भारतेंदु को कहा गया है। भारतेंदु ने किस उपनाम से उर्दू में कविताएं लिखते थे? तो आपका क्या सही होगा? उनतीस में घा रसा उपनाम से। नए जमाने की मुकरी किसकी रचना है? नए जमाने की मुकरी भारतेंदु की रचना है। फिर पूछ रहा है पैरोडी, स्यापा और गाली के रूप में कविताएं किसने लिखा है? क्या लगाएंगे? भारतेंदु हरिश्चंद्र लगाइए। कविता के लिए खड़ी बोली के पक्ष में आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? एक बत्तीस नंबर में अयोध्या सिंह अयोध्या प्रसाद खत्री ने की थी। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कविता के लिए खड़ी बोली के पक्ष में आंदोलन की शुरुआत पूछे, अयोध्या प्रसाद खत्री लगाइएगा, टीजीटी 2004 में आया है। विश्राम सागर की रचना किसने की है? विश्राम सागर की रचना आपका क्या सही होगा? रघुनाथ दास राम स्नेही ने की है। फिर आइए, कह रहा है कि साहित्यकारों साहित्यकारों पत्रकारों ने हरिश्चंद्र को भारतेंदु की उपाधि कब से सम्मानित किया था? चौंतीस नंबर में 1880 सही होगा। समस्यापूर्ति किस युग की लोकप्रिय काव्य पद्धति थी? समस्यापूर्ति भारतेंदु युग की थी मित्रों। फिर आइए छत्तीस पर हम लोग आते हैं।
कह रहा है कि भारतेंदु के साहित्य भारतेंदु के साहित्य गुरु का क्या नाम था? तो भारतेंदु के साहित्य गुरु का नाम शिव प्रसाद सितारे हिंद था। फिर आइए हिंदी की हिमायत शीर्षक कविता के द्वारा हिंदी हिंदुस्तान का नारा किसने दिया था? तो क्या सही होगा? प्रताप नारायण मिश्र सही होगा। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। आनंद अरुणोदय कविता के रचयिता कौन है? आनंद अरुणोदय प्रेम घन का है। इनमें से भारतेंदु की विशेषता कौन नहीं है? तो भारतेंदु की विशेषता कल्पना की अधिकता नहीं है, बाकी राष्ट्रीयता भी है, सामाजिक चेतना समस्या पूर्ति है। विजयनी, फिर पूछ रहा है विजयनी विजय वैजयंती कविता किस कवि की थी? चालीस नंबर में भारतेंदु हरिश्चंद्र की है। खड़ी बोली का पद्य रचना किसकी है? इकतालीस नंबर में अयोध्या प्रसाद खत्री का है। भारत बारहमासा नामक प्रसिद्ध कविता किसकी है? बयालीस नंबर में राधा कृष्ण दास की है। भारतेंदु के कवियों ने किसे काव्य की आत्मा माना है? तिरालीस नंबर में रस को माना है। भारतेंदु का साहित्य व्यापक स्तर पर गदर से प्रभावित है। किस आलोचक का कथन है? चौवालीस नंबर में रामविलास शर्मा सही होगा। फिर आइए, कह रहा है कि तो हमने लगा दिया लेकिन खिसकाया नहीं, दिखाई नहीं दे रहा होगा, आप लोग फिर से देख लीजिए, यहाँ पर ये सही क्वेश्चन है। भारतेंदु ने कितनी काव्य कृतियों की रचना की है? पैंतालीस नंबर में आपका क्या सही होगा? सत्तर काव्य कृतियों की रचना की है। छियालीस पर आइए, क्या कह रहा है छियालीस नंबर क्वेश्चन कि उत्तरार्ध उत्तरार्ध भक्तमाल किसकी रचना है? छियालीस नंबर में आप क्या लगाएंगे? भारतेंदु की रचना है। ठाकुर जगमोहन सिंह की रचना कौन सी नहीं है पूछ रहा है। चारों ऑप्शन में आप लोग उत्तर दीजिए। सूर्य पुराधीश नहीं है मित्रों, सूर्य पुराधीश नहीं, बाकी तीनों रचनाएं ठाकुर जगमोहन सिंह की हैं। ये सब बहुत चर्चित रचनाएं हैं। बिहारी बिहार किसकी काव्य रचना है? अड़तालीस नंबर में अंबिका दत्त व्यास की है। पूरी अमी की कटोरिया से चिरजीवी रहो विक्टोरिया रानी, समस्या पूर्ति किसकी है? क्या लगाएंगे? अंबिका दत्त व्यास लगाएंगे। भीतर भीतर सब रस चूसे, हंस हंस के तन मन धन मूसे पंक्ति किसकी है? आप भारतेंदु हरिश्चंद्र लगा दीजिए। किए सनाथ भोली भारत की प्रजा अनाथन पंक्ति किसकी है? प्रेमघन की है। कह रहे हैं किए सनाथ भोली भारत की प्रजा अनाथन पंक्ति प्रेमघन की है। बावन नंबर पर आइए, तिरपन पर, बावन पर आइए। बहुत हंसने बहुत हमने फैलाए धर्म, बढ़ाया छुआछूत का कर्म के रचनाकार कौन है? बावन नंबर में भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। जीवत विदेश की वस्तु लय ता बिनु कुछ नहीं कर सकत पंक्ति किसकी है? तिरपन में भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। मेरो फिर पूछ रहा है कि मेरो तो साधन एक ही है, जग नंद लला वृषभानु दुलारी के के अमर गायक कौन है? चौवन नंबर में आपका घा सही होगा भारतेंदु हरिश्चंद्र। जागो अब तो खल बल दलन रक्षहु अपनो आर्य मग के रचयिता कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र सही होगा।
फिर पूछा है, विधवा विधवा बिलपै नित धेनु कटे, को लागत हाय गुहार नहीं। पंक्ति किसकी है? छप्पन नंबर में प्रताप नारायण मिश्र की है। कहाँ करुणा निधि केसो सोए के रचनाकार कौन है? सत्तावन में भारतेंदु का होगा। धन्य भूमि भारत सब रतनन की उपजावन काव्य पंक्ति के रचयिता कौन? अट्ठावन नंबर में बद्रीनाथ चौधरी प्रेमघन सही होगा। फिर आते हैं, चित चैत की चांदनी चाह भरी चर्चा चलिबे की चलाइए न, समस्या पूर्त नेट में पूछा गया है प्रश्न, प्रेमघन का है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की किताबों में भी दिया गया है। पपीहा जब पूछी है पीयू कहाँ, समस्या पूर्ति किसकी है? प्रताप नारायण मिश्र की है। कौन करे जो नहीं कसकस सुन विपत बाल विधौन की, इकसठ नंबर में प्रताप नारायण मिश्र सही होगा। पिया प्यारे तिहारे निहारे बिना अखिया दुखिया नहीं मानती है, समस्या पूर्ति किसका है? बासठ नंबर में भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। फिर पूछ रहा है एकांतवासी योगी किस कृत का अनुवाद है? तो क्या लगाएंगे तिरसठ नंबर में? आपका खास खास सही होगा हर्मिट का है। प्रिंस ऑफ वेल्स भारत की विस्तृत और ब्यौरेवार वर्णन युवराज की यात्रा शीर्षक से किसने किया है? तो युवराज की यात्रा शीर्षक से चंडी प्रसाद सिंह ने किया है। फिर पूछ रहा है कि प्रात समीरन कविता किस छंद का प्रयोग किया गया है? यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है पैंसठ नंबर में, क्या सही होगा? यहाँ पर देखिए मित्रों पैंसठ नंबर में आपका क्या सही होगा? बंगला के प्यार छंद सही होगा इसमें। फिर देखिए मयंक महिमा कविता के रचनाकार कौन है? छाछठ नंबर में बद्रीनाथ चौधरी प्रेमघन हैं। निम्नलिखित रचनाओं के रचयिताओं के नाम बताइए। आनंद अरुणोदय पूछा है, फिर देखिए पूछ लिया है, उत्तर दीजिए प्रेमघन। हार-, हार्दिक हर्षादर्श किसका सही होगा? प्रेमघन का है। भारत भिक्षा उनहत्तर नंबर में भारतेंदु का है। विजय वल्लरी रिप-, रिपनाष्टक किसका है? सत्तर नंबर में भारतेंदु का है। विजयिनी विलाप और जुबली किसकी रचना है? इकहत्तर नंबर में राधा कृष्ण दास का है। फिर लगाइए भारत धर्म जटिल वणिक किसकी रचना है? तो आपका क्या सही होगा? अंबिका दत्त व्यास सही होगा। जयति जयति जय राजेश्वरी जयति जय परमे, परमेश ये किसकी है रचना? तिहत्तर नंबर में अंबिका दत्त व्यास का है। मन की लहर और महापर्व चौहत्तर नंबर में खा सही होगा प्रताप नारायण मिश्र सही होगा। फिर आइए जो है कंसवध, कंसवध प्रबंध काव्य है पचहत्तर नंबर में खा सही होगा अंबिका दत्त व्यास का है। अलौकिक लीला छिहत्तर नंबर में घा सही होगा प्रेम घन का है। फिर आते हैं सतहत्तर नंबर में।
भारती भूषण सतहत्तर नंबर में गोपाल चंद्र गिरधर दास का है। वाग विलास वाग विलास अठहत्तर नंबर में सेवक का है मित्रों। नव भक्तमाल पूछे किसकी रचना है उन्यासी नंबर में घा लगाइएगा। फिर आते हैं राधाचरण गोस्वामी का है। पावस पचासा बहुत इंपॉर्टेंट है, अंबिका दत्त व्यास का है। प्रेम संपत्ति लता पूछे क्या लगाएँगे ठाकुर जगमोहन सिंह। पावस पयोनिधि पूछे किसकी रचना गोविंद गिल्ला भाई का है। प्रेम पुष्पांजलि तिरासी नंबर में प्रताप नारायण मिश्र का है। जसवंत जसोभूषण चौरासी नंबर में मुरारदान का है। जीर्ण फिर कह रहा है जीर्ण जनपद जीर्ण जनपद पचासी नंबर में प्रेमघन का है। प्रताप लहरी छियासी नंबर में का सही है प्रताप नारायण मिश्र का है। श्यामा सरोजनी सतासी नंबर में क्या सही है जगमोहन सिंह का है। सुकवि सत्सई पूछ रहा है, यहाँ पर देखिए अठासी नंबर में सुकवि सत्सई पूछा है, क्या लगाएँगे आप अंबिका दत्त व्यास लगा दीजिए। अठासी नंबर में अंबिका दत्त व्यास सही होगा। फिर आते हैं, कह रहा है कि पढ़ कमाए कीन्हो कहाँ हरे देश कलेश, जैसे कंता घर रहे तैसे रहे विदेश। नवासी नंबर में प्रताप नारायण मिश्र लगाएगा। बहुत चर्चित ये सब पंक्तियाँ हैं मित्रों। प्रताप नारायण मिश्र हुए, भारतेंदु हुए, राधाचरण गोस्वामी हुए, बद्रीनारायण चौधरी हुए, अंबिका दत्त व्यास हुए। इनको आप लोग हल्के में मत लीजिएगा, प्रश्न जरूर बनते हैं यहाँ से। इन मुसलमान हरिजनन पर कोटिक हिंदू आर्य, देखिए कितनी बार पूछा गया है पीजीटी में। नब्बे में क्या सही होगा भारतेंदु हरिश्चंद्र का होगा। असंगत चयन कीजिए, देश दशा क्या राधा कृष्ण दास का है, बिहारी बिहार अंबिका दत्त व्यास का है, श्यामलता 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 जगमोहन सिंह, हो हो होरी राधा कृष्ण दास। तो इसमें क्या रहा कह रहा है असंगत है, तो हो हो होरी इनका नहीं है मित्रों, बाकी सब सही है। देश दशा राधा कृष्ण दास का है, बिहारी बिहार अंबिका दत्त व्यास का है, श्यामलता श्यामलता श्यामालता जगमोहन सिंह का है। फिर कह रहा असंगत बताइए, असंगत देवयानी जगमोहन सिंह बानवे में, तो बिल्कुल सही है देवयानी जगमोहन सिंह। सुकब सत्सई अंबिका दत्त व्यास बिल्कुल सही है। त्रिपंताप प्रताप नारायण में सही है, लेकिन ब्रिज चंद पंचक ये भारतेंदु का नहीं है। असंगत का चयन कीजिए। गीत गोविंद गीत गोविंदानंद प्रेम घन का नहीं है, गलत है, यही गलत है। प्रेम मालिका भारतेंदु का बिल्कुल, वर्षा बिंदु प्रेम घन का है। समस्यापूर्ण सर्वस्व बहुत इंपॉर्टेंट अंबिका दत्त व्यास का भी है। यही पहला ऑप्शन गलत है मित्रों, असंगत है। चौरानवे पर आइए, कह रहा असंगत का चयन कीजिए। समस्यापूर्त प्रकाश दुर्गादत्त व्यास चौरानवे में गा, इसमें समस्या प्रकाश ये नहीं है मित्रों, बाकी समस्यापूर्ण प्रकाश दुर्गादत्त व्यास का बिल्कुल सही है। समस्यापूर्ण प्रदीप गोविंद गिल्ला भाई बिल्कुल सही है। अलंकार प्रकाश कन्हैया लाल पोद्दार बिल्कुल सही है। फिर आते हैं कह रहा संगत का चयन कीजिए, विनय प्रेम पचासा क्या सही है? भारतेंदु का बिल्कुल सही है ये। लोकोक्त शतक प्रताप नारायण मिश्र बिल्कुल सही है। कंसवध इनका नहीं है मित्रों, यही गलत है। पावस पचासा अंबिका दत्त व्यास का सही है। गा ऑप्शन या क्या है? यही असंगत है। तो ये थे मित्रों जो है आपके भारतेंदु का टॉपिक। इससे पहले मैंने आदिकाल, भक्तिकाल और रीतकाल का बहुविकल्पीय वीडियो अपलोड कर दिया है, उसको जरूर देखिए। और ये है आधुनिक काल में भारतेंदु युग, इसके बाद मैं द्विवेदी युग अपलोड करूंगा, छायावाद, फिर जो है प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, इन सब का बहुविकल्पीय चलेगा मित्रों। इसलिए ज़रूर सब्सक्राइब करिए, चैनल को शेयर करिए। जय हिंद साथियों।